दी कमिशनर कोर्ट बार एस्वेसेशन द्वारा आयोजीत व्याख्यान वर्तमान परिदिश्य में अधिवक्ता समाज की भूमिका का उत्तर प्रदीश बार काउंसिल के अध्यक्ष एवं उच्छ नियाले में मुक्य स्थाई अधिवक्ता प्रथम प्रशांत सिंग अटल ने इसमेती सभागार में अधिवक्ता को संबोधित किया जिसके संबन्द में उत्तर प्रदीश बार काउंसिल के अध्यक्ष एवं उच्छ नियाले में मुक्य स्थाई अधिवक्ता प्रथम प्रशांत सिंग अटल ने बताया कि विश्व में कहीं भी अनियाय एवं अत्यचा सरकार का प्रतिकार करने के लिए अधिवक्ता ही आगे आए हैं विधान सभाचुनों में जो चल रहा है इसमें अधिवक्ताओं का महतपूर्ण भाव रहता है उन्होंने कहा कि हम ऐसी सरकार को लाने के लिए आगे बढ़ें जो भारती संस्कृति को आगे बढ़ाने के लि सिर्वास्ताव विने उपाद्याय विवेक सरकारी अभे नंदन त्रिपाठी रामसंकर राम त्रिपाठी अभे गुपता सुनेल मिश्रा सहेत भारी संख्या में अधिवक्ता मौजूद रहें इस संबन में गुरेपूर नियों से बात करते हुए उतर प्रदीश बार काउंस अधिवक्ता समाज मा सरस्ताथी का ही पूत्र है मा सरस्ताथी के इसे लिवरोसाय विन जाय मर्यातान के लिए विवक्ता को विदूलत शुवाद तो यह ज्यांतुआ है कि वह आज रहे हैं कि में तबका बद्धिलन हो जाये गांता परत्याश्न है और मैं आप से आप्रह करूंगा के पेपया प्राण सिंग्ताथी को माल्यार कुण करके अधिवक्ताथी अधिवक्ता समागम किये जा रहे हैं प्रतेख जीलें आखिर जो राज्यंतिक परदिश्य चल लहा है या सीधे सीधे कहें कि चुनाव चल लहा है इसमें अधिवक्ताओं की क्या भूमी क्या है हम स्रिब मद्दाता नहीं हैं हम समाज के अगरणी कौम हैं तो हम ऐसी सरकार को लाने के लिए आगे बढ़ें जो भारतिय संस्कृत को आगे बढ़ाने वाली है या राष्ट के प्रति समर्पित है या राष्ट वाद के भाव जगाने वाली है ऐसी सरकार के पच्छ में अधिवक्ता समाज खड़े हों इसके लिए हम लोग बिभिन जन्पदों में गए हैं आज गोरग पुरमेंच समागम